तो क्या आप जानते हैं कि हमारे हिंदू धर्म में मान्यताओं के अनुसार अगरबत्ती और बांस को जलाना वर्जित माना गया है, पर ऐसा क्यों? और जो है भारत में 80 परसेंट से ज़्यादा लोग अगरबत्ती को जलाना पसंद करते हैं अपनी पूजाओं में, घर के कार्यों में। और जो है धर्मों के आधार पर अगर अगरबत्ती का उपयोग नहीं किया जाना चाहिए तो उन लाखों लोगों का क्या होगा, उन लाखों परिवारों का क्या होगा जो इस व्यापार से, इस अगरबत्ती business से जुड़े हुए हैं, जिनकी घर की इनकम जो है इस business पर आधारित है और उनका परिवार का पालन पोषण भी इसी business से चलता है, चाहे वो छोटे उद्यमी उद्यमी हो या फिर बड़े उद्यमी।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
और जो है ये हमारे धर्म से जुड़ी हुई बातें हैं, तो मैं इस पर विचार करना सही समझता हूँ। सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे से होंगे। सो, जैसे कि आपने पिछले वीडियोस में देखी होंगी कि कुछ इतिहास के बारे में हमने बात की थी अगरबत्ती business से रिलेटेड, और जो है आज का एक छोटा सा टॉपिक और होने वाला है जो कि अगरबत्ती से जुड़ी हुई कुछ तथ्यों से है, कुछ कारणों से है, उसके बारे में जो है बात करेंगे कि हमारे हिंदू धर्म के अनुसार अगरबत्ती को है जलाना जो है सही नहीं माना जाता और इसे जो है पर ऐसा क्यों, तो इसी के बारे में जो है कुछ चीज़ें जानने की कोशिश करेंगे। और टॉपिक में बात करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि अगरबत्ती business से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन हमारे channel के थ्रू आपको मिलती रहेंगी। तो अब हम बात करते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। तो जिस तरीके से अभी आप मेरे हाथ में देख पा रहे होंगे तो ये मैंने एक अगरबत्ती रखी हुई है। अब जो है हमारे हिंदू धर्म के अनुसार इसे जलाना उचित नहीं माना जाता, तो इसका कारण समझते हैं। बेसिकली अगरबत्ती जो है एक बांस की तीलियों के ऊपर जो है ये जो लेप है, जो चारकोल की प्रीमिक्स जिसे हम बोलते हैं, उसे चढ़ाया जाता है। अब मुद्दा इन प्रीमिक्स से नहीं है, मुद्दा है इन बांसों से जो कि अगरबत्ती के ऊपर लगाई जाती है। जैसा कि बैम्बू मैं आपको दिखाता हूँ, तो ये है बांस, और बांस जो है हमारे हिंदू मान्यता के अनुसार इसे पूजा जाता है, इसकी पूजा की जाती है। विशेष तौर पर जब आप देखे भी होंगे कि इसका जो छोटा पौधा होता है बांस की, उसे पूजा में उपयोग की जाती है, पूजा में लाया जाता है। दूसरी चीज़, इसको काफ़ी सारे ऐसी चीज़ें जो है बांस से बनाई जाती हैं जो पूजा के सामानों के लिए भी उपयोग की जाती है, जहाँ तक मैंने पढ़ा और सुना है। और उसके बाद जब किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो मृत्यु हो जाने के बाद जो उस इंसान को, जो मृतक व्यक्ति है, तो उसको उठाने के लिए जो है बांस का ही उपयोग किया जाता है। लेकिन उस जिसको हम अर्थी बोलते हैं, तो अर्थी उठाने के लिए बांस का ही उपयोग किया जाता है, लेकिन उस बांस को वहाँ पे जलाया नहीं जाता। तो इस वजह से जो है बांस को जो है हिंदू धर्म में जलाना सही नहीं माना गया है। और इसके कुछ और बड़े तथ्य जो है है जो कि बांस को ऐसा मानते हैं कि नहीं जलाना चाहिए।
तो क्या अगर हम अगरबत्ती में इसका यूज़ कर रहे हैं तो वो हमारे लिए कितना सही है या फिर नहीं है, तो इसके बारे में जो है बात करेंगे। हालांकि मैं भी इसी बिज़नेस से जुड़ा हुआ हूँ, इस बांस के व्यवसाय जो अगरबत्ती बनाने के व्यवसाय है उसी से। लेकिन मेरे मन में जो एक छोटी सी बातें जो है वो खटक रही थी, इसके बेस में मैं आज का ये वीडियो में आपको बता रहा हूँ। हालांकि ये बहुत बड़ी चीज़ें नहीं हैं, और अगर हम धर्म से जुड़े हुए लोग हैं, धर्म से जुड़ी हुई चीज़ें हम करते हैं तो उसके बारे में एक छोटी सी जो बातें हैं वो रखनी कोई बड़ी चीज़ नहीं है। तो ऐसा आप नहीं समझिएगा कि ये जो है बंद हो जाएंगी या फिर इसका उपयोग नहीं किया जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो बात करते हैं अपने व्यवसाय के बारे में। तो बांस जो है, मानता हूँ मैं कि बांस जलाना नहीं चाहिए, लेकिन काफ़ी सारे लोग इसके व्यापार से जुड़े हुए हैं जिनका पालन पोषण और जीवन यापन जिसे बोलते हैं वो चल रही है। तो इस तरीके से जो है बांस का जो है उपयोग हम अगरबत्ती बनाने के लिए करते हैं। और जो है कभी-कभी काफ़ी सारी चर्चाओं में आप सुनते होंगे, जैसे भागवत कथा पंडाल्स होती हैं या फिर आपके गुरु होंगे वो भी आपको बताते होंगे कि बांस को जलाना सही और अच्छा नहीं माना जाता। इस चीज़ को सही मैं मानता हूँ कि बांस को नहीं जलाना चाहिए, लेकिन इससे जो जुड़ी हुई हमारी आस्था के साथ साथ हमारा एक व्यापार है जिनसे काफ़ी सारे जो लोग जुड़े भी हुए हैं और काम भी कर रहे हैं और अपना व्यापार भी कर रहे हैं। सो अगर देखा जाए तो अगर इसे इस पर प्रतिबंध वैसे लगेगा नहीं, क्योंकि जो काफ़ी सारे लोग इस पर पूजा के लिए आश्रित हैं। मतलब देखा जाए तो पूजा में सबसे ज़्यादा यूज़ जो है अगरबत्ती का किया जाता है। मैं अगर बोलना चाहूँ तो 80% लोग भारत के जो भी अगरबत्ती जलाने वाले हैं वो अगरबत्ती ही जलाना पसंद करेंगे। उनको जो पूजा में वो धूप जो होती है छोटी स्टिक्स, उनको जो फील होता है ना वो फील नहीं आता। एक बार और मैं बोलना चाहूँगा, अगर आप कभी पूजा किए होंगे तो आप देखे भी होंगे कि अधिकतर लोग जो है अगरबत्ती का ही यूज़ करते हैं। धूप में, धूप का लोग बहुत कम लोग जो इस चीज़ों को जो है अच्छा नहीं समझते, बांस जलाना, वही लोग ही धूप का उपयोग करते हैं। बाकी 80% लोग जो है अगरबत्ती का ही उपयोग किया जाता है। और एक पूजा है और एक ये आस्था है ना, तो आस्था जो है अगरबत्ती से काफ़ी ज़्यादा जुड़ी हुई है। जो फील होता है, जो पूजा करने का जो आनंद है वो अगरबत्ती के सिवा और किसी दूसरी चीज़ों पे नहीं है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो ये अगरबत्ती, हालांकि लोग कहते हैं धर्म के अनुसार कहा भी जाता है कि इसे नहीं जलाना चाहिए, लेकिन लोग जो है इससे के द्वारा जो है पूजा करते हैं।
और इसी कारण की वजह से लोग काफ़ी सारे और अलग-अलग प्रोडक्ट बनाना चालू कर चुके हैं। जैसे कि आप जानते होंगे तो बैम्बू लेस स्टिक्स अभी बननी चालू हो गई हैं। उसके बाद हमारा धूप कोन होता है, धूप स्टिक्स बनती है और समरानी। तो ये सारी चीज़ें जो है इसी की वजह से, बैम्बू की वजह से ही लोग नए-नए आने वाले फ्यूचर प्रोडक्ट पर भी काम कर रहे हैं। सो देखा जाए तो ये बात यहीं तक मैं कहना चाहूँगा और उम्मीद करता हूँ कि ये टॉपिक जो है आपको ज़रूर अच्छी लगी होंगी। और मिलते हैं आने वाले किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।